तो तुम लों का नया chapter है एसीड बेस और salt बताओ क्या जानते चीड के बारे में है अगल मिनले यद्स कमक है स्वाद में खट्टा होता है क्या हर एसीड को तुम टेस्ट करके देख पाऊ पेट खा सारा चीज जल जाएगा तो बैटो बाटो एसीड बेस एंड साल्ट तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे एसीड किसे कहते हैं और इस तरह रखते हैं बेस को है तो कुछ-K certains लिखेंगे पाहला क्या है तुम लोग भोले स्वाद में हुणा होता है एसीड और क्यासा होता थे तेस्ट की हो क्या एसे टेस्ट की हो कुछ भी नहीं निम्बू खाया कोई क्या दही खाया गयो क्या तो इसी टेस्ट की हो तुम लोग तो निम्बू में कौन सा अटिड होता है सिट्रिक एसट और दाही में लक्टिक एसट ठीक और आम विखाया के कच्छ वोला उसमें कौन सा होता है नहीं उसमें मैलिक एसी ड़ोता है है ठीक है चलो कोई बात नहीं है एसिड क्या बोले तुम लोग स्वाद में स्वाद में खट्टा होता है है ठीक है मतलब और क्या एसिड तुम्हारा एच प्लस आयन निकालता है एसिड एस प्लस आयन जो निकाले कोई भी तुम्हारा कंपाउंड जो एस प्लस आयन निकालता है उसे क्या कहेंगे एसिड कहेंगे लाल करेता है अगर अलए हो जाएगा इसे का उल्टा होगा तो यह स्वाज में कैसा होता है करबा होता है 주 ivory है और अगर यह एस प्लस अयन निकालना है तो यह क्या निकालेगक नहीं यह ओएच माइनस आइनकाले गहाँ ठीक अगर लुग को रेड्स मेंनस को लो कैसे याद रहेगा यह दो को बेस बुलू करता हैं अलोलबには भूली रहेगा रेट को तो कुन रहेगा तो बिलू करता ही है दिदेडेंगा अगर लिट के बस डाला जाए तो बुलू का बुलू ही रहेगा एक्स्पीरिमेंट की हो इसकुल मैं नहीं की अज inquis से मेरे पास वा है पिछला कलास में करता है तो इसी तरीके से याद करना भी ब्लू करता है ब्लू करता है इद्र में बढ़ा लो में ब्लू करता है तो उड्म है तो पर खास बात एसीड तीन तरीके का होता है नहीं दो तरीके का होता है एक स्ट्राउंग और एक वीक तो एसीड किस किस तरीके का हो गया कि स्ट्राउंग एसीड और वीक एसीड ठीक है तो स्ट्राउंग एसीड कुल मिला के हमारे पास साथ ही है पहले यह जानो इस्ट्रॉंग एसिड क्या होता है विक एसिड क्या होता है तो इस्ट्रॉंग एसिड वह होता है जो पुर्ण रूपेन आयंस में तूट जाए जैसे एच्छी एल विक एसिड को इस तरह रखते हैं वे एसिड बाद बताते हैं जैसे तुम्हारा एस सील इसको जैसे पानी में डालोगा ना पानी के सुतर पता है ना एस्टू वह पानी में जैसे डालोगे यह एच्छ प्लस और इस एल मैनस निकालेगा पुर्ण टूट जाएगा अगर माल मुलेकुल डाला गया तो दस मेंसे दस एच्छ प्लस और दस में टूट जाएगा यह रियक्षन का मतलब समझो यह यहां पर लिखा हुआ है यहां पर भी एक यहां पर भी एक मतलब क्या हुआ अगर एक तो एक प्लस और एक शिएल मैनस निकालेगा ठीक है उसी तरीके से ठैइट forwards two minus मतलब क्या हुआ एक है टो أससちょっと करके Having broadcast आया और 1 एस कंद थी मैंने साइन है ठीक है तो यह पूरण रुपयं तोट जाता है क्या होता है पूरण रुपयं तोट जाता है लेकिन अब देखो सी एस थ्री सी डबल ओ एच ये भी एसीड है ये टूटे अगस में सी एस थ्री सी डबल ओ मैनस और एच प्लस में ठेक लेकिन अगर ये दस मोलिकूल दिये तो मात्र दो ही टूटेगा और आठ का आठ ऐसे रखा रहा जाएगा असमझ रहे हो मतलब पुल्ण रूपयन ये नहीं टूट रहा है जो पुल्ण रूपयन तूट गया वो हो गया मजबूत है ना और जो आसिक रूप से टूटा उसको कहेंगे कमजोर मतलब विक ठीक है बोलो समझे तो स्ट्रॉंग एसीड हमारे पास कुल मिलाके साथ ही है कुल मिलाके कितने हैं साथ कौन कौन से इसको ध्यान में हमेशा रखना है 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 और कौन सा सलफ्यूरिक एसीड यह सब को जैसे पानी में डालेंगे पूर्णुपेंट तूट जाएगा सारे आएंस में बदल जाएंगे है ठीक और कौन सा है कितने होगे 3-4 है एच नो 3 नाट्रीक एसीड है एच नो 3 नाट्रीक एसीड और कौन सा है है ह सी एल ओ थ्री और है ची यालोफ्वोर साथ होगे देखो तो होगे यह हो गया खू अक्लोरिक असेंट यह प्लोरास àsिड थे लहना कॉनरे जैसा कुछ टर्म होना चाहिए तो यह हो गया क्लोरिक असीड यह क्लोरासएड समझ गहा पुझ कि अच्छा एक टो बात हो तुम लोग यह जानता है कि यह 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 priced होता है यह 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 धो यह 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 गिड़ दो कि जैब मैं जिसमें ज्जय वह यह यह प्स omega Chloric Acid यह Chlorous Acid समझ में आए नाम कैसे दिखा जाता है ठीक इसको लिखो दूसरा तुम्हारा वीक एसीड था ना वीक एसीड इसका कुछ एक्जामपल लिख लो एक्जामपल तुम्हारा और और कौन सा है एस टू एसो थ्री बहुत सारा एक्जामपल लेशका जितना भी बाकी बचा हुआ से ट्रीक एसीड मैलिक एसीड सारा क्या है वीक एसीड लिखा जाए तो है एसी एल जाए कि भाटन इसका भाटन के देखो याँ पर यह है यहां तो यह हैड्रा मतलब क्या होता है लेको दो चीज़ है एक होता है हाइड्रा एक होता है हाइड्रो जहां पर हाइड्रा हो गया वो पानी बता रहा है वो वो क्या है जल है एस्टूओ है और हाइड्रो जहां हो गया वो हाइड्रोजन का बात कर रहे है तो यह क्या यहां पर हाइड्रो लिखा हुआ है मतलब क्लोरिक एसेड है अध्रो क्लोरिक एसेड ठीक है समझ रहो क्लोरिक एसेड थीक है देड स्थेस है कprene कर देर बहा है एसेज हो उता कर सकते हैं तो अब लिखो इस ट्रॉंग एसिड का डेफिनेशन लिखो लिखो इस ट्रॉंग एसिड ऐसे एसिड ऐसे एसिड जिसे पानी में डालने पर ऐसे एसिड जिसे पानी में डालने पर पुर्ण रुपेन आएसिड जिसे पानी में डालने पर पुर्ण रुपेन आयंस में तूट जाते हैं इसे एसिड जिसे पानी में डालने पर पुर्ण रुपेन तूट जाते हैं पुर्ण रुपेन आयंस में तूट जाते हैं कि उसे इस्ट्रॉंग एसिड कहा जाता है अगला लिखो वीक एसिड वीक एसिड वीक एसिड वीक एसिड वीक एसिड वीक एसिड आइसे एसिड आइसे एसिड जिसे पानी में डालने पर जिसे पानी में डालने पर आंसिक रूप में जिसे पानी में डालने पर आंसिक रूप से आयंस में तूटता है ऐसे एसिड जिसे पानी में डालने पर आंसिक रूप से आयंस में तूटता है उसे वीक एसिड करते हैं कि बोलो समझ में आया है मतलब अगर दस मोलेकुल या डाले पानी में तो दस का दस आयंस में तूट जाएगा जब कि वीग एस तो फूर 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 फिर सी डबल ओ यह सब पानी में डाला जाए तो यह आंसिक रूप से तूटेगा मतलब अगर यह सकता है एक ही टूटे हो सकता है दो ही टूटे वह उस एसीड पर डिपेंड करता है कि वह कितना तूटेगा ठीक है समझ गया कि लिए है ठीक है कि अब एसीड़ तो स्ट्रॉंग बेस क्या होगा जो पूर्ण रूपेन आयांस में तूट जाएगा उसको फ्राइब सके एसा बेस प्रूर्ण रूपेन टूट जाए और तो जाए बेस जो आंसी घ्रूप से एस में में तूटेगा वह जाएगा वीक बेस भी Bye सब्सक्राइब बारें बात करें तो स्ट्राइब जो पुर्ण रुपेन आइस में टूट जाए जैसे तुम्हारे जामपर में ले लेते हैं कि जो भी पहला ग्रूप है पुर्योरीट टेबल तुम लोग देखा है कि है उसमें सबसे पहला वाला जो उपर वाला लाइन है सबसे पहला गुरूप कहा जाता है उसको वर्टिकल लाइन को एक ऐसे होता है एक ऐसे होता है ठीक है एक ऐसे मतलब पड़ा हुआ पीसे पड़ा हुआ पीसे पीरियड तो इसको कहा जाएगा पीरियड और जो खड़ा है उ लेकिन अभी तक पता नहीं चल पाया है कि वह कौन से ग्रूप में रहने वाला है वैसे तो प्रिविक टेवल में कहा जाता है कि फस्ट ग्रूप में है लेकिन अभी तक उसका जगह निश्चित नहीं हुआ है तुम लोग में से पता कर लिया कहां रखना चाहिए नोबल प्रसकार दिलवाया जाएगा सोच लो ठीक है लीथियम सोडियम पोटासियम रबूडियम और सीजियम यह सब का हड्रोकसाइड ओएच यानि क्या लाइओच एने ओएच के ओएच आरबी ओएच सीएस ओएच यह सब क्या हो जाएगा स्ट्रॉंग बेस यह सब क्या हो जाएगा स्ट्रॉंग बेस इसको जैसे पानी में डालेंगे तो यह मेटल और इसके बीच का जो बांड होगा वह तूट जाएगा तो क्या देगा जैसे माल लिए जा एने ओएच को पानी में डाला जाए तो एने प्लस और ओएच मैनस में त होते हैं है हाट्रोकसाइड जी अन्य खिलाश को लिखो लिको एए स्ट्रॉंग बेस ऊपर आता हुआ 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 है हुआ है आही है हुआ है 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 ऐसे बेस नाया था निए तुम्यों बसक्राइव निफे करते हम न है तो ऐसे भस्म जिसे पानी में डालने पर पुर्ण रुपेन जिसे पानी में डालने पर पुर्ण रुपेन आयंस में तूट जाते हैं ऐसे भस्म जिसे पानी में डालने पर पुर्ण रुपेन आयंस में तूट जाते हैं उसे क्या कहते हैं उसे स्ट्रॉंग बेस कहते हैं अधर मजबूत वाला ठीक है अगला लिखो स्ट्रॉंग बेस में यह सभी जांपर डाल दो अगला लिखो वीक बेस अगला लिखो वीक बेस लिखो ऐसे बेस जिसे पानी में डालने पर ऐसे बेस जिसे पानी में डालने पर पुन रुपेन आयंस में नहीं तूटता पुन रुपेन आयंस में नहीं तूटता या फिर आंसिक रूप से आयंस में तूटता है ऐसा भी लिख सकते हो पुन रुपेन आयंस में नहीं तूटता या आंसिक रूप से आयंस में तूटता है उसे वीक बेस करते हैं एक्जांपर में लिख लो एन एच फॉर ओएच अच्छा हमें एक बाल बता हूं जो हमारे एसीड था किस टाइप का था अचे नो थरी था एस्टूएसर फोर था व्ल था यह सब क्या था तो प्रवाप तो हैड्रुजन भाट निकलेगा तो मतलब ऐसा कर सकते हैं कर जिसमें हैड्रुजन होता है उसको एसीड करते आप जिसमें ऑच रहाता है उसको बेस करते कर सकते हैं क्या ठीक है अब बताओ एनस थ्री एसी डाय की बेस है एसी डेना हां तो एनस थ्री बेस है कि एनसरी क्या है बेस है इसको पानी में डालते हैं न ति और यह ओएच मेनस निकालता है बहुती कज़ेब का चीज है क्या निकालता है और मैंस कैसे देखो यह दो कर आते हैं इसको पानी से एनसरी प्लस ऐस्टू ओ पानी में गया यह यह क्या करता है पता है एस थू कैसे प्लिशते हैं एच उएस लिख सकते हैं न जी लख सकते के भाग जाता है मतला है अपने साथ और आंच पूर बना घटा है तो इसको जैसे पानी में डाले तो यह रख लिया तो क्या बन गया एनेच फोर प्लस बनेगा और साथ में पर मैनस बनेगा तो दिया नोच मैनस तो परिबासा यह नहीं कर सकते कि जिसके पास ओएच है उसको को बेस काते हैं परिवासा यह होगा जिसको पानी में डालने पर वेच मैनस निकलेगा उसे बेस काते हैं समझ गया जिसको पानी में डालने पर एच प्लस निकलेगा उसे एसिट करते हैं जिसे पानी में डालने पर वेच मैनस निकलेगा उसको बेस कहा देंगे समझ गया अब जांपल में यहां पहने इस्तरी भी डाल दो कि ठीक अधिक हला नहीं पी-एच इसके यह जो स्केल होता है वह जीरो से 14 तक होता है यह पी-एच इसके जीरो से 14 तक होता है ठीक है इसका मीडिल कहां हो जाएगा साथ ठीक है तो जीरो से साथ को हम लोग को कहेंगे क्या एसीड और साथ से चौदर तो क्या कहेंगे ठीक है पी-एच मतलब क्या होता है पावर ऑफ हैड्रोजन तो एक बात बताओ जिसका हाड्रोजन का पावर ज्यादा है उसका पी-एच कम या ज्यादा जिसका हाड्रोजन का पावर ज्यादा है मतलब अच्छा एसीड है है कि नहीं है जिसका हाड्रोजन का पावर ज्यादा है वह क्या है अच्छा एसीड है ठीक है तो उसका पी-एच क्या होगा कम होगा हूं इसका हाड्रोजन का पावर कम है वह बेस कहलाएगा इसका टोर्फ पी-एच कि तो उसका सथ से लोगा छओगा मतलब सभर से अधिक होगा तो देखो अभी हम लोग क्या जाने थे हैं अभी हम लोग क्या जाने थे इस्ट्रॉण एसिट और स्ट्राउग बेस और वीक बेस तो अब ही हम लोग अधिन छिखें छोट्र पिच्च टो कहां से कहां तक होता है उसके बारे में जानेंगे जो स्ट्राउंग एसीड होता है उसका पिए जीरो से नजदी कराता है इसको क्या कहेंगे इस ट्राउंग एसीड यानि कि जितना भी अभी बताए है है और कौन से बता है एस लमाहे से जेड़ होगा था और जिए सब कशका ङांदेक होगा साथ कम लेकिन साथ ठीक है जिसका नज्दीख साथ से गती कम है तो व CAS नज्द golpe साथ से ज्यादा हैं तो इसको कहेंगे नहीं एऊ ऐसे श्ट्रॉंग कर jij सब्सक्राइब यहां से यहां तक बेस खाला है ने जी तो जो श्ट्रॉंग है वह 14 और साथ के नजदिक रहेगा ठीक है और जो वीक है वह साथ के नजदिक रहेगा साथ से ज्यादा तो विक बेस और साथ से कम तो विक एसिड और साथ पी-च किसका होता है तो भी तूटता है लेकिन बहुत ही कम तूटता है यह एच प्लस और ओएच मैनस में तूटता है तो वह स्टूओ एसिड वा कि बेस हुआ तबेस अधर किछ निकालता है यह जो क्या कहेंगे भी तो शह ट्वान इस टूँन निकालता युण कि बेस लोगी तो नयो서도 शाच on वह नीट्रल कालाता है मतलब वह अगदम न्यूट्रल उसको ना एसीड कहा जा सकता है ना समझे बात तो इसको लिखो यह पीएच के लिखो का हाँ जैसे जैसे पूरा वैसे लिखना है तो हम लोग को पता चल गया एकशिड बेस का पी एच के बारे में अब है हम लोग का एसीड का रियक्षन अलग-अलग चीजों के साथ अच्छा कोई देखा है कि यह मेला ओला में गुबारा मिलता है उड़ने वाला क्या भरा होता है है कैसे बनता है हम और में अरे वह मेटल का कुछ दबा रखता है उस से अथे हावा भरता है थेक तो बनता कैसे है वह तो सिरिंडर से भरा लेकिन वहीं के वहीं वह बना के देता है वह वह वहीं पे तुमको बना के देता है ऐसा नहीं भर से हैडूजन गास बना के लाता है फिर तुमको देता है नहीं वहीं बनाता है तुम्हारे सामने चूना चूना क्या होता है जी इस यह सी ओ थ्री बोल रहा है ना सी यह सी ओ थ्री इसमें हैं कहां है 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 तो यह तुमारा औटोमेटिक रियक्शन करता है पता है क्या सी यह सी ओ थ्री इसमें सी ओ टू ऑक्सिजन से लेता है और प्लस अच्टू निकलता है तो निकला है नहीं और बताओ अरे सिंपल से बात है एसीड पढ़ा रहे हैं तो यह सीडे से कुछ ना कुछ होता होगा ने जी है है चलो बताते हैं कि रियक्शन ठेक है विट मेटल तो एसीड एसीड को आज से हम लोग पता कैसे दिखाएंगे एम एच से एम एच इसके पास है रिखा दिये और इसको रियक्शन कराएंगे हम किसी मेटल से एच दिखाते हैं कोई भी मेटल बताओ कोई भी धातू कोई भी धातू कोई भी धातू बताओ जल्दी फटाक से पीबी बेरासी तो इसको पीबी से रियक्शन कराएंगे तो यह पता है क्या बनेगा पीबी कि दिखो एस्टू निकला की नहीं निकला और इस्टू तो गैस है तो और के उपर में आ जाएगा है ना यह क्या था लिक्विड था यह सॉलीड तो सॉलीड और लिक्विड जब रियक्षिन किया तो एक गैस निकला एस्टू तो तुमारा जो भी तुमारा वो मेटर का डबा था उसमें सबसे उपर में जमा होते जाएगा तो जैसे वाल खोला जाएगा तो वह बलून में भर जाएगा तो वह पीवी का इस्तमाल नहीं करता है लेकिन कॉच्ण होता है ने इतना पैसा तुम देते हो कि देते हो या रप्या एक में किया इस्तमाल करेंगा 5 10 05 नहीं मिलेगा तो कोई उसे माल लेते हैं सबसे सस्ता क्या मिलता है आयरन मिलता है लोहा अराम से मिल जाता है ठीक है तो यहां पर आयरन डाल दिये तो क्या बनेगा यहां पर क्या निकला तो किसी भी एसीड को मेटल से मेटल मतलब धातू किसी भी एसीड को धातू से अविक्रिया करवाते हैं तो यह क्या बनाता है इसको कहते हैं लवन ठीक है और लवन के साथ हमारा हो निकलता है तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट अभी करिया है किसी भी एसीड को धातू के साथ अभी कराएंगे तो लवन और स्रुनिकलेगा बोलो समझे कैसे निकलेगा वो भी देख लिए हम लोग रियक्शन से और यहां पर यह वाला देखो बैलेस नहीं है यहां पर दो लिखे देंगे तो बैलेस हो जाए क्या देखो एक बार तो बैलेस हो रहे हैं अब बोड़ यहां है टेका आज के लिए इतना ही रहेगा आज के लिए इतना ही रहेगा इसके आगे हम लोग नेश्ट लास में पढ़ेंगे